नवस्कार दोस्तों, परिक्षा प्लस में आप सभी का स्वागत है, मैं आसे इस पाठक, आज मैं आपके सामने UPSC का जो एक पोस्ट आया था आपका जनवरी में, उसके बारे मैं जिक्र करूँगा जो EPFO का था, ठीक है इसका जो EPFO का फूफर्म क्या होता है, Employed Provident Fund Organization, तो इस इसके जॉब प्रोफाइल के बारे में बताऊंगा, काफी बच्चे बोल लहते हैं कि सर इसका test series और इसका test series भी चालो होगा, और साथी साथ इसके जॉब प्रोफाइल को मैं बता दूगा, कि इसमें जॉब आपको मिलती है, तो आपको क्या करना होगा, ये UPSC कराता है, UPS से आपका 20 में आया है, 15 जनौवरी के प्रोक्सिस की नोटिफिकेशन आय थी और 31 में इसका close हो गया था, तो उसमें आपका जोब प्रोफाइल क्या रहेगा, कौन से पोस्ट के लिए था, पोस्ट था आपका EO और EO, EO क्या है, Informacement Officer और EO क्या है, Accountant Officer, ठीक है, तो EO का ज जोब है, Age Criteria का है, इसकी Maximum Age आपको 30 साल तक है, इसमें आपको Qualification क्या चाहिए, आपका Simple Graduate होना चाहिए, और इसका Selection Process क्या है, Selection Process आपका एक Recruitment Test होगा, जिसके Basis पे आपका Selection होगा, और इसमें जो Slabers होता है आपका, वह बहुत सेम UPSC वाला होता है, मगा इसमें कुछ अलग से labor law है, और Social Security जैसे कुछ topic है, आपको पढ़ना है, account के कुछ basic knowledge होना चाहिए, और interview है, तो इन दोनों को मिला के 75-25 का ratio में आपका बनेगा, जो marks बाद में आपका cut-off निकलेगा, तो 75% return का, और 25% आपका interview का, ये पहले कितने का होता है ये पहले 50-50 पे होता थ मतलब 50-50, 50 आपका return test का होता था और 50 आपका interview का होता था, उसके बास इसकी working profile क्या है, तो working profile आपकी इसकी यही है कि जो भी आपके provident fund है, उसकी recovery, जो भी claim होता उसका settlement, जो government के account है, उनको देखना, प्लस इसमें कुछ legal जो claim होते हैं, किसी के provident fund से related, उसे भी देखना, legal मत मतलब इसलिए इसमें जो आपका education qualification में मांगा आगे कि जो भी law अगर candidate हैं, वो भी इसे भर सकते हैं, क्योंकि उन्हें legal में लगा दिये जाता है, कि अगर किसी का provident से related कोई case चल आए, तो उसे handle करते हैं, ठीक है, आपका cash book को maintain करना, जो PF से related जितने भी settlement है, उनको देखना प्लस जो भी employee जैसे यो जो है आपका ये field work में रहता है, तो ये field में जाता है, इंडस्ट्रियों में, वहाँ देखता है कि जो industry का मालिक है, क्या हूँ अपने employee को provident fund provide करा रहा है, कि नहीं करा रहा है, नहीं करा रहा है, तो फिर उसके उपर जो भी legal करवाई करना होता है, तो वह करता है, ठीक तो इस type के इसमें working आपकी profile होती है, pay scale के है, जब आप entry level पर जाओगे, इसमें EU में, दो साल का आपका provision period होता है, उसमें आपका 9300 से लेके 34800 तक, ये आपका pay scale है, इस pay scale में जो grade पे आपका 4800 है, इस 4800 grade पे है, तो ये आपका basic है, इसमें ये something salary मिलेगी, 53000 के approach salary मिलेगी, उसके बाद से इसमें posting कहां होती है, इसकी posting आपका जो भी regional office होता है, इसकी posting होती है, ये देखिए दो job है, इसमें EO और AO, आपको जब जाएंगे selection के बाद तो वो depend करता है, आपको कहां पे बदला field work में रखता है, ये best job में रखता है, उसक EO का post समाल होगे, उसके बाद से चार साल में, ठीक है, चार साल आपके लग जाएंगे, यहाँ पर assistant PF commissioner बनने में आपको, चार साल में assistant PF commissioner बनोगे, तब जाके जो grade पे आएगा, 15600 से जो pay scale है, आपका 49100 के बीच में आओगे, यही जो आपका pay scale जो होता है, वो किसका होता है अबी जो SDM का होता है, और सेम डिपटी FCP का होता है, यह pay scale होता है, तब जाके आप लोग उसके बराबर होगे, ठीक है, इस scale पर पहुँचोगे, जो चार पांच साल आप job कर लोगे तब, उसके बाद से यह आपका regional PF commissioner बनता है, यह भी कम से कम चार से पांच साल लगते है इसमें फिर PF, रिजनल के बाद यह भी second grade, ठीक है, रिजनल PF commissioner second, उसके बाद रिजनल PF commissioner first बनता है, इसमें क्या होता है, आपका P scale सेम रहेगा, मगर grade पे चेंज होता जाएगा, यहाँ चोवन सो grade पे की जोब हो जाएगी, और यहाँ पे चार शाट सो grade पे की जोब हो जाए आप जब PF commissioner 1 बन जाएंगे, और सबसे उपरी पोस्ट जो होती है, इसकी यह क्या होती है, additional central PF commissioner, ठीक है, इसका जब पे इसके लोग बदल जाता, अभी तक 15,600 होते है, अब पे इसके जए 37,800 पे आ जाता है, और grade पे 87,800 हो जाता है, तो यह इस job के सबसे उपरी पोस्ट य आठ से कितना question आता है, अगले वीडियो में, तो आप लोग यह job profile है, पूरा का पूरा, यहो का और यहो का, आप इस वीडियो को share करिए, like करिए, subscribe कर लीजे चैनल को,